Hello everyone, welcome back to this channel Dinesh sir. इस वीडियो में बात करेंगे महाराष्ट्र के अंदर कोविड के कारण जो स्कूल और कॉलेज बंद रखे गए थे वो अब शुरू करने का डिसीजन ले लिया गया है, उसकी डिटेल मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आप सभी को बता दूं कि पिछले साल 2020 मार्च से मार्च से जो स्कूल कॉलेज बंद हुए थे वो अभी तक खुल नहीं पाए थे। अगस्त के अंदर इसे खोलने की कोशिश की गई थी, लेकिन टास्क फोर्स इसके विरोध में आ गए थे और उन्होंने मना कर दिया था। लेकिन अब पूरी प्लानिंग के साथ टास्क फोर्स के साथ मीटिंग करके टास्क फोर्स की सहमति से मुख्यमंत्री जी जो हैं हमारे उद्धव ठाकरे जी, उन्होंने परमिशन दे दी है कि आने वाले 4 अक्टूबर से जो है स्कूल और जूनियर कॉलेजेस खुल जाएंगे। यहाँ जब मैं बोल रहा हूँ तो पांचवी से बारहवीं और आठवीं से बारहवीं की बात कर रहा हूँ। मतलब क्या सर, दो बार में क्या बता रहे हो? तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर ये GR है, गवर्नमेंट रिजोल्यूशन। शैक्षणिक वर्ष दोन हजार एकवीस बावीस मध्ये राज्यातील ग्रामीण भागातील इयत्ता पाचवी ते बारावी व शहरी भागातील इयत्ता आठवी ते बारावीच्या शाळांचे वर्ग सुरक्षितपणे शुरू करण्यासाठी अतिरिक्त मार्गदर्शक सूचना। तो ये गवर्नमेंट का जो रिजोल्यूशन आ गया है कि जो गांव के इलाके हैं वहां पर पांचवी से बारहवीं के सभी स्कूल जो है 4 अक्टूबर से शुरू होंगे और जो शहरी भाग है वहां आठवीं से बारहवीं तक के स्कूल्स एंड जूनियर कॉलेजेस जो है 4 अक्टूबर से शुरू करने के लिए ये आया है। ये बिल्कुल लेटेस्ट है, 24 सितंबर आज के दिन में ये आया हुआ, आप देखेंगे 24 सितंबर, बिल्कुल आपको बता दूं मैं, ये 24 सितंबर आज के दिन में आया हुआ है ये। और ये अभी अभी डिसीजन हुआ है, पूरे मीडिया न्यूज चैनल्स हर जगह आप देख रहे हो। यहाँ पर मैं बिल्कुल अलग तरीके से बताने वाला हूँ कि क्या-क्या होने वाला है, क्या करने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टास्क फोर्स ने शाळा सुरू करण्यासंदर्भात काही शिफारशी सूचना केल्या आहेत आणि त्या अनुषंगाने हे सर्व शुरू होणार आहे। अभी यहाँ पर जो ये परिपत्रक आया है, इस परिपत्रक के अंदर 4 अक्टूबर 2021 से पूरे शहरी भाग में स्कूल्स एंड जूनियर कॉलेजेस 12वीं तक खोलना एंड ग्रामीण भाग में 5वीं से 12वीं, शहरी भाग में 8वीं से 12वीं। इसके लिए कुछ अतिरिक्त मार्गदर्शन सूचना जो है जारी की गई है कि जो स्कूल्स एंड जूनियर कॉलेजेस है उनको कुछ जो बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि हर एक स्कूल में हेल्थ क्लिनिक शुरू करने के लिए कहा गया कि स्कूल के अंदर एक छोटा सा हेल्थ क्लिनिक बना सकते हैं जहां पर जो बच्चे आएंगे उनका रोज टेम्परेचर चेक करना है। ओके, पॉसिबल हो तो ये क्लिनिक शुरू करने कहा गया। अगर पॉसिबल हो तो जो इच्छुक डॉक्टर पेरेंट्स होंगे, हमारे स्कूल के कुछ बच्चे होंगे उनके पेरेंट्स अगर डॉक्टर हैं उनकी हेल्प ली जाए। ओके, जो आरोग्य केंद्र होते हैं उनसे जोड़ा जाए स्कूलों को। ओके, तो इस तरीके से बहुत सारी जो चीज़ें जो है अतिरिक्त मार्गदर्शन सूचना के अंदर है।
जो सी एस आर होता है, कंपनी जो है फंड रिलीज करती है सोशल सर्विस में, उसकी मदद ली जाए। ओके, अब बच्चों के लिए बोला गया है कि जो शिक्षक है बच्चों को किस लिए प्रोत्साहित करेंगे कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा चल के आने के लिए मोटिवेट करना है टीचर्स को कि वो बच्चे चल के आए ताकि गाड़ियों का यूज़ ना हो, बच्चे जमा ना हो। अगर कोई बच्चे गाड़ी में आते हैं, स्कूल बस वगैरह में आते हैं, तो उस गाड़ी में एक सीट पर एक ही विद्यार्थी प्रवास करे, ऐसा सूचना दिया गया है। ओके, बस में चढ़ते उतरते समय जो ड्राइवर के साथ और जो हेल्पर होते हैं वो सैनिटाइज करने के लिए जो है बार बार प्रोत्साहन दे और सैनिटाइज करते रहे सीटों को और बच्चों को। तो ऐसे कुछ मार्गदर्शक सूचना है। जो शिक्षक है और शिक्षकेतर कर्मचारी है उनके लिए भी कुछ मार्गदर्शक सूचना है कि भाई साबुन सैनिटाइजर से हाथ धोने के लिए विद्यार्थियों को बार बार बताते रहे, उनका जो टिफिन है, डब्बा है वगैरह, जो होमवर्क है वो ऑनलाइन देने की कोशिश की जाए ताकि बच्चे एक दूसरे की बुक शेयर ना करें, जिसको अवॉइड किया जा सके, जिससे संपर्क ना हो। ओके, तो और ये भी बोला गया वेळ असल्यास गृहपाठ अशक्य तो वर्गामध्येच करून घ्यावा, कि होमवर्क भी स्कूल में ही कर ले, करवा दें, क्लास में ही करवा दें। अब मैदान के बारे में, खेल के ऊपर तो बिल्कुल रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया है। क्या बोला गया है कि कोई भी प्रकार का जो खेल है वो नहीं करवाना है बच्चों से। ओके, कोई भी प्रकार का खेल नहीं कराना है। तो ये पूरा समझो कि प्रतिबंध ही है, इसके ऊपर ध्यान देने के लिए कहा गया है टीचर्स को, ये पूरा यहाँ पर है। अभी कोई अगर विद्यार्थी आजारी है, म्हणजे तो बीमार है वो, मतलब आजारी है, ताप सर्दी जोरात श्वासोच्छ्वास करने, ऐसा कोई स्टूडेंट है, आँख उसकी लाल हो गई है, ओके, इस तरह से ओठ लाल हो गया है, बोटे हाथ आणि सांधे सुजलेले, उल्ट्या जुलाब करने वाला कोई विद्यार्थी है, पोट दुखी है, तो वो ध्यान में आने पर टीचर को क्या करना है, डॉक्टर के पास ले जाने की व्यवस्था करनी है। ओके, और डॉक्टर के सलाह से उसके बारे में निर्णय लेना है। तो पहले तो ये सब कुछ बताया गया है स्कूल में अगर किसी को ऐसा होता है तो। ओके, और सबसे पहले ये बोला गया है कि आ, कुछ अगर ऐसे बच्चे हैं जो ज़्यादा चिड़चिड़ कर रहे हैं, गुस्से में हैं, छोटी सी बातों पे निराश हो रहे हैं, तो ऐसे बच्चों के लिए भी जो है आ, उनका विशेष ध्यान के लिए लगा है। इसमें और एक बोला गया है कि जब स्कूल चालू होगा तो पहले एक दो हफ्ते में बच्चों को पढ़ाने पे ज़्यादा जोर मत दो टीचर्स को, उनको पहले स्कूल में आने की आदत लगने दो, मतलब हंसी खुशी खेलते खेलते थोड़ा एक दो हफ्ता बिल्कुल पढ़ाई पे ज़्यादा जोर मत दो, उन्हें रोज़ जो है स्कूल आने की आदत लगनी चाहिए, वैसा कहा गया है। ओके, तो इस तरीके से ये सब कुछ है टीचर्स के लिए वगैरह। ओके, देखो ये रहा, पहिल्या एक ते दोन आठवड्यांमध्ये थेट शिक्षणावर भर न देता विद्यार्थ्यास शाळेची सवय होऊ द्यावी। स्कूल की आदत लगने दो, बच्चों को डेढ़ साल से आदत छूट गई है। तो इस तरीके से जो है शिक्षक पालक यानी जो टीचर्स और पेरेंट्स की मीटिंग लेने के लिए कहा गया है इसके अंदर, और बहुत सारी बातें जो है यहाँ पर इस GR के अंदर की गई है। तो जो इंपॉर्टेंट बातें हैं मैंने बता दी, ये GR यहीं पे समाप्त हुआ। ओके, तो अब यहाँ पर मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि हमारे महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने परमिशन दे दी है। हमारे शालेय शिक्षण मंत्री जो है वर्षा गायकवाड़ जी हैं, राज्य मंत्री बच्चू कड़ू जी हैं, सबकी मीटिंग होकर सहमति से ये डिसीजन लिया गया है कि आने वाले 4 अक्टूबर 2021 से महाराष्ट्र के अंदर स्कूल्स को खोला जाएगा और बच्चे फिर से स्कूल जा सकेंगे। शहरी भाग में 8वीं से 12वीं तक के बच्चे, ग्रामीण भाग में 5वीं से 12वीं तक के बच्चे। और ये पहले स्टेप में जब ये खुल जाएगा उसके अगले महीने से कोशिश की जाएगी तो जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए भी कैसे स्कूल कॉलेज खोले जाएँ। पहली बार आप चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में जरूर शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।